लोकसवा चुनाव से ठीक पहले सारनपूर की बिहारी गड़ पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है और पुलिस ने चार हतियार तश्करों को गिरफ़तार किया है और उनके पास से पिस्टल, मैगजीन्स और अवज तमेंचे जो हैं वो बरामद हुए हैं अब से कुछ दिर पहले सारनपूर के सस्पी हैं डॉक्टर विपिन ताड़ा उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस की है और बताया है कि ये जो लोग हैं गिरफ़तार किये गए लोग हैं ये हतियारों को शोशल मीडिया के माध्यम से बेचा करते थे और उनकी फोटेज डालते थे और कई इंस्टाग्राम, वट्सप, फेस्बुक सब जगह पर ये फोटो डालकर उनको बेचने का काम किया करते थे इनके पास से भारी संख्या में हतियार बरामद हुए हैं दरसल चुनाव को लेकर पुलिस पूरी तरह से चोकननी है और उसी के चलते ये काम्यावी पुलि है चुनाव से ठीक पहले सारनपूर में इस तरह है कि जो शोचल मीडिया पर हतियारों की जो सप्लाई कर रहे थे उनको बेच रहे थे उनको पुलिस ने धर लिया है उनके पास से बरामद की कि यहां पर इनके द्वारा पुलिस के द्वारा की गई है डॉक्टर विपिन त आगामी चुनाव को देखते हुए पुलिस द्वारा सोचल मीडिया सेल पर निरंतर निगाह रखी जा रही थी और इसी क्रम में कई ऐसे लोग जो अवांचनी और अपरादिक गतिवीदियों में लिप्त हैं जिनके बारे में पुलिस को सूचना प्राप्त होती रहती है प इन पर पुलिस ने अपना जाल बिछाया और इनको गिरफतार किया है गिरफतारी में चार युवक गिरफतार हुए हैं ये चारों बदमासों से हमको दो पिस्टल और चार तमंचे और भारी मातरा में कार्तूस बरामत हुए हैं ये चारों जो है इन में से एक हरिद्वार क बना रखे थे जो इनमें की पूर में अपरादी जो जेल गए हैं और साथ ही ऐसे युवक जो की शरस्त्र खरीदने में रूची रखते हैं अवे शरस्त्र खरीदने में उनको जोड़ा गया था और वहां पर ये फोटो पोस्ट करते थे जिसमें की पिस्टल ये 40-50,000 रुप अन्य लोगों साथ संपर्क में आये हैं वो सभी विवेचना में शामिल किये गए हैं और इसमें आगे कारिवाई की जाएगी शुभम का भी कुछ निकल कर सामने आ रहा है पहले भी एक नेशनल लेडर के ओपर हमले क्यारों भी रहे हैं और इसमें इसे और पोश्टाच की गई थी जैसा कि मैंने बताया कि ये अपने कारोबार के लिए जो अवैद असलाओं का जो खरीद फरोग का काम है इसके लिए अपरादियों के साथ निरंतर संपर्क में रहते हैं उसी क्रम में इनके द्वारा बताया गया कि उससे मिलना हुआ था और इसमें आगे जाच की जा रही है जो भी तत्तिया आएंगे उस पे कारिवाई की जाएगी तो लोकसवाद चुनाव को लेकर पुलिस पूरी तरह से एक्टिव थी और शोशल मीडिया पर निगरानी रखी जा रहती चायद यही वज़ा है कि साहनपूर पुलिस ने पलब्दी हासिल की है और जो चार शातिर बदमाश हैं उनको हतियारों के साथ गरफतार किया है